Sathyabama institute of science and technology, Chennai.
CBSE बारहवीं बोर्ड परीक्षा 2021 के निर्णय के बाद अब इंतजार है class 12th UP board के फैसले का। चलिए देखते हैं यूपी के Deputy CM Dinesh Sharma का क्या कहना है।
निश्चित रूप में छात्रों के हित में लिया गया ये प्रधानमंत्री का की चिंता है और ये जो निर्णय है उन्होंने काफ़ी सोच विचार करके और पूरे देश के परिप्रेक्ष्य में लिया है, क्योंकि अभी भी तमाम प्रदेशों की स्थितियां सुधरने की ओर तो हैं, लेकिन अभी कई प्रदेश ऐसे भी हैं जहां कोरोना का जो संक्रमण है कम नहीं हुआ है। मैं समझता हूं कि ये इस निर्णय का सभी तरफ स्वागत हुआ है। अभी कुछ दिनों पहले माननीय शिक्षा मंत्री जी, माननीय राजनाथ सिंह जी के साथ साथ प्रकाश जावड़ेकर जी और स्मृति ईरानी जी का के साथ में बैठक हुई थी, उसमें तमाम सुझाव आए थे। उत्तर प्रदेश में छाछठ जिलों में कोरोना कर्फ्यू में ढील हुई है और कई जिलों में स्थितियां सामान्य की ओर बढ़ी हैं, लेकिन फिर भी माननीय प्रधानमंत्री जी का जो निर्णय आया है उसके संदर्भ में हम लोग पूरे प्रदेश की स्थिति का परीक्षण करेंगे, अवलोकन करेंगे और माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ में बैठक के बाद उत्तर प्रदेश के संदर्भ में हम क्या निर्णय लें, क्योंकि अभी हमने उत्तर प्रदेश में जो माध्यमिक शिक्षा परिषद की जो परीक्षाएं हैं उनको स्थितियों के सामान्य होने पर जुलाई माह में, यानी अभी समय है, कराने का प्रस्ताव रखा था। स्थितियां कितना समान होती हैं, क्या होता है, इसका आकलन करने के बाद ही बारहवीं की परीक्षा होगी कि नहीं होगी, इसका निर्णय लेना शेष था। तो मैं समझता हूँ कि माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ में हम लोग बैठ के पूरी प्रदेश के संदर्भ में स्थितियों का आकलन करते हुए जो हमारे केंद्रीय शिक्षा मंत्री जी हैं उनसे भी बात करने के बाद हम लोग बारहवीं की परीक्षा के संदर्भ में किस प्रकार का क्या निर्णय ले सकें, इसकी तरफ हम लोग विचारोपरांत ही हम लोग इसके तरफ बढ़ेंगे। लेकिन प्रधानमंत्री जी ने आज जो निर्णय लिया है वो एक पूरे देश के लिए एक हितकारक है।
और छात्रों को इससे बहुत बड़ी राहत मिली है। छात्रों की सुरक्षा हमारे लिए प्रथम है, शिक्षकों की सुरक्षा हमारे लिए प्रथम है और इनका संदर्भ के साथ ही हम कोई निर्णय लेंगे। उत्तर प्रदेश में हमने जो कक्षा छः से लेकर और ग्यारहवीं तक का हमने प्रमोशन किया है। हाई स्कूल की भी परीक्षा निरस्त करके हमने उसको प्रमोट करने का निश्चय किया था। केवल बारहवीं की परीक्षा के संदर्भ में हम परीक्षण करने के बाद हम माननीय मुख्यमंत्री के साथ में वार्ता करेंगे।
हम आशा करते हैं कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और देखते रहें Jagran Josh डॉट कॉम।